नमस्कार दोस्तों, welcome to your own channel learn to earn by A K R. So friends, today would be discussing about Bandhan bank. Bandhan bank के बारे में डिस्कशन करेंगे because company की तरफ से आ रहा है फ्रेंड बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट अनाउंसमेंट आया है। तो फ्रेंड चलिए चेक करते हैं क्या इंपॉर्टेंट अपडेट है, अनाउंसमेंट है एंड चार्ट में कहां पर सपोर्ट है, कहां रेजिस्टेंस है, प्लस कंपनी का थोड़ा फंडामेंटल भी चेक करेंगे फ्रेंड। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अबाउट bandhan bank, जहां पर इसका क्लोजिंग प्राइस को चेक करेंगे, क्या इसका प्राइस था लास्ट ट्रेडिंग सेशन में, तो two hundred four point three zero का one point eight one percent गिरावट के साथ क्लोजिंग देखने को मिला है। एंड फ्रेंड कंपनी का अगर रिटर्न को चेक करेंगे छह महीने में कितना लोगों को रिटर्न आया, तो फ्रेंड रिटर्न नहीं आया है, लोगों को अच्छा खासा नुकसान हुआ है, 12.36% के यहाँ पर लोगों को नुकसान हुआ है। आगे बढ़ते हैं, कंपनी का अगर चेक करेंगे फ्रेंड पांच साल में लोगों का कितना पैसा बना, तो फ्रेंड वहां भी अच्छा खासा नुकसान है, 62.69% का यहाँ पर नुकसान देखने को लोगों को मिला है। अच्छा खासा पैसा यहाँ पर जो रहता है डिग्रेड कर गया है, इन्वेस्टमेंट जो रहता है आधा से आधा से कम हो गया है। अब फ्रेंड आगे बढ़ते हैं, अब इस चीज को देखिए थोड़ा पॉजिटिव नजर आएगा, एक मंथ में कितना रिटर्न आया, तो लोगों को लगभग सिक्स टू सेवन परसेंट का रिटर्न यहाँ पर देखने को मिला है। तो धीरे धीरे जो रहता है अब यहाँ पर से बॉटम में बेस बन चुका है, अब धीरे धीरे यहाँ से उछाल स्टार्ट हो रहा है। कंपनी का फ्रेंड अगर चेक करेंगे मार्केट कैप तो 32,917 करोड़ का मार्केट कैप है, स्टॉक का पी बाई 14.8 है, इंडस्ट्री का 12.5 है, यानी कि थोड़ा सा वैल्यूएशन हाई हो गया, लेकिन फ्रेंड रिजल्ट में सुधार आएगा, ईपीएस में सुधार आएगा, अपने आप पीवाई रेशियो डिक्रीज कर जाएगा। पीआर स्कोर 5 का है, उतना बढ़िया नहीं है, 9 से जितना करीब उतना अच्छा माना जाता है। प्रॉफिटेबल स्टॉक है, कोई भी शेयर प्लेज नहीं है। प्रमोटर का स्टेक 40% है, यहाँ पर 40% प्रमोटर का स्टेक है, तो रिमेनिंग स्टेक होल्डर कौन है इसको जरा चेक कर लेंगे। का शेयरिंग हिस्ट्री को चेक करेंगे तो ये थोड़ा नेगेटिव साइड में है। प्रमोटर का स्टेक देख सकते हैं यहाँ पर कांस्टेंट है। एफआई ने बिकवाली की है 34.75 से 31.20, डीआई यहाँ पर तो 14.79 से गिर करके 12.42 हुआ है। एंड यहाँ पर किसने खरीदा है तो पब्लिक ने खरीदा है 10.42 से 16.32 यहाँ पर, यानी यहाँ पर जो भी बिकवाली हुई है एफआई डीआई ने बेचा, सबको यहाँ पर पब्लिक ने खरीद लिया है। अब यहाँ पर फ्रेंड पॉजिटिव क्या है, पॉजिटिव ये है कि तीनों को जोड़ दीजिए, एफआई डीआई तीनों को जोड़ दीजिए तो अप्रोक्सीमेटली 83% हिस्सेदारी जो रहता है वो स्ट्रॉन्ग हैंड के पास ये शेयर है, प्रमोटर एफआई डीआई तीनों को जोड़ने के बाद। अब आगे बढ़ते हैं फ्रेंड, कंपनी का अभी उन्होंने नंबर अनाउंस किया, नंबर जो रहता है वो थोड़ा मिला जुला सा नंबर है, मैंने आपको पहले ही बताया था कि नंबर थोड़ा मिला जुला सा है। कंपनी ने अपने नंबर्स अनाउंस किया, नंबर्स का अपडेट दिया, तो ये देखिए प्रीवियस था जून 2023 का, ये अभी कंपनी ने अभी 2024 का लेटेस्ट अभी नंबर अनाउंस किया। इसमें चेक कीजिएगा फ्रेंड, तो लोन एडवांसेस में वन लाख थ्री से बढ़कर के वन लाख ट्वेंटी फाइव हो गया, तो 21.8% का जंप था। टोटल डिपॉजिट में देखिए यहाँ भी लगभग 22.8% का जंप था। रिटेल डिपॉजिट में देखिए 19.2% का जंप था। Then bulk deposit में 31.6% का जंप था। यानी फ्रेंड ईयरली बेसिस में अच्छा खासा जंप देखने को मिल रहा है, सभी, सभी पैमाने में अच्छा खासा जंप था, बहुत ही तोड़फोड़ रिजल्ट था। लेकिन प्रॉब्लम कहाँ गया, प्रॉब्लम आ गया प्रीवियस क्वार्टर से कंपेयर कीजिएगा तब, प्रीवियस क्वार्टर से कंपेयर कीजिएगा फ्रेंड तो one lakh twenty four thousand seven twenty one से यहाँ पे, यहाँ पे इंक्रीज हुआ लोन एडवांसेस 0.7%। टोटल डिपॉजिट में गिरावट थी, देख सकते हैं टोटल, टोटल डिपॉजिट में माइनस वन पॉइंट फाइव परसेंट का गिरावट था। कासा में देख सकते हैं यहाँ पर भी गिरावट थी लगभग 11.4% का। Then retail deposit में भी गिरावट थी 1.8% का। तो ये जो नंबर जो था ना ईयरली बेसिस में तो बढ़िया था, क्वार्टरली बेसिस में जो रिजल्ट था उतना बढ़िया नहीं था, जिस कारण से मिला जुला मिक्स रिजल्ट होने के कारण अच्छा खासा शेयर में गिरावट हो चुका है। अब है फ्रेंड यहाँ पर जो रहता है अभी अनाउंसमेंट कंपनी की तरफ से एक और आया है जो कि देख सकते हैं मार्केट क्लोज होने के बाद सिक्स्थ जुलाई को ये अपडेट आ रहा है कंपनी की तरफ से। अपडेट है जो बहुत लंबे समय से लोग वेट कर रहे थे। तो फ्रेंड उस वो अपडेट को हम लोग जरा चेक करते हैं। देखिए यहाँ पर जो है जो सबसे इंपॉर्टेंट पोजीशन जो है एमडी एंड सीईओ को लेकर के था, यहाँ पर जो रहता है मिस्टर चंद्रशेखर घोष जो है, जो करंटली होल्ड करते हैं एमडी एंड सीईओ के पद को होल्ड करते हैं इन the bank, उनका जो टेन्योर जो रहता है नाइन्थ जुलाई 2024 को कंप्लीट होगा। तो इस चीज को लेकर के बड़ा कंफ्यूजन था कि कौन इस पोजीशन में आएगा। तो यहाँ पर फ्रेंड अप्रूवल जो रहता है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की तरफ से हैज बीन अप्रूव्ड एंड यहाँ पर अपॉइंटमेंट हो रहा है मिस्टर रतन कुमार केश जो रहता है, अभी करंटली bandhan bank में ही काम करते हैं as an executive director and C O chief operating officer के पद में काम करते हैं। उन्हें जो रहता है इंटरिम एमडी एंड सीईओ नियुक्त किया जा रहा है with effect from July tenth 2024। जो इनका पीरियड जो रहेगा फॉर थ्री मंथ्स रहेगा, तीन महीने के लिए रहेगा और till the new MD and CEO. अब जब तक ये नया सीईओ एमडी नहीं आता तब तक ये इस पोजीशन में रहेंगे। थ्री मंथ्स के लिए इन्हें अभी ये पद दिया जा रहा है। And takes the charge whichever is लेता, जो भी पहले आएगा या फिर पहले अगर सीईओ अगर आ जाते हैं तब तक ही रहेंगे या फिर तीन महीने के लिए इनको ये पोजीशन दिया जा रहा है। तो ये इंपॉर्टेंट अपडेट आ रहा है इस पोजीशन को लेकर के। एंड मिस्टर केस जो है appointment as interim MD and CEO is subject to approval of shareholders of the bank. The brief profile, इनका ब्रीफ प्रोफाइल को भी जरा चेक कर लेते हैं। तो फ्रेंड यहाँ पर जो रहता है देख सकते हैं मिस्टर केस जो है इनके पास तीस साल का एक्सपीरियंस है, three decades experience across industries in in leadership roles in multiple domain, operation, technology, transaction, banking, product affluent. तो बहुत सारी चीजों में इनका एक्सपीरियंस है। And he was recognised among the fifty most talented quality professionals in the in India by the World Quality Congress. Friend, उसके अलावा he was also recognized as one of India's top 25 emerging tech leader by Biocon Network in collaboration, collaboration with MeitY. और फ्रेंड इनका पूरा कंप्लीट प्रोफाइल जो रहता है आप यहाँ पर इसको रीड आउट कर सकते हैं, कहाँ से उन्होंने एमबीए किया था, सब कुछ यहाँ पर बताया जा रहा है, आप उसको यहाँ पर रीड आउट कर सकते हैं। अब फ्रेंड अब आगे बढ़ते हैं, जहाँ पर देख सकते हैं इस न्यूज को आप, आप गूगल में भी टाइप करके चेक कर सकते हैं। Bandhan Bank appoint Ratan Kumar Kesh as an interim MD and CEO for three months. Kesh currently hold the position of executive director and C O chief operating officer at the bank. तो फ्रेंड ये बहुत ही बड़ा अपडेट कंपनी की तरफ से आ रहा है। अब यहाँ पर फ्रेंड चार्ट को चेक करेंगे। तो फ्रेंड कंपनी का चार्ट को चेक करेंगे तो ये सबसे पहला चीज बताना चाहूंगा, ये वन डे का चार्ट है, डेली चार्ट है। यहाँ पर मूविंग एवरेज का क्रॉसओवर देखिए ब्लू एंड रेड कलर की लाइन जो है ये बाई साइड की ओर इंडिकेट कर रहा है। और इसके अलावा जो रहता है यहाँ पर फिबोनाची लगा हुआ है। फिबोनाची में देख सकते हैं ये जो था पार्ट, ये जो अब मैं अभी ड्रॉ कर रहा हूँ, ये आपका एक बहुत ही लंबा कंसोलिडेशन फेज था। इस फेज को जो उसने अच्छे से ब्रेक किया, वन से 192 के रेंज में आपका स्टॉप लॉस होना चाहिए, ये आपका स्टॉप लॉस होना चाहिए। एंड यहाँ पर जो पहला रेसिस्टेंस रहेगा 215 का, 215 का पहला रेसिस्टेंस होना चाहिए। देखिए देख सकते हैं यहाँ पर फिबोनाची में 0.5 का लेवल है और उसके अलावा फिर 225 रेसिस्टेंस का काम करेगा, जो कि आपका 225 से 227 के रेंज में, जो कि 0.618 का देख सकते हैं फिबोनाची का लेवल है। एंड उसके अलावा जो रहता है फ्रेंड 240 एंड 265 तक यहाँ पर टारगेट देखने को आसानी से मिल सकता है। बस ये लेवल 215, 225 टूटना चाहिए। अब है फ्रेंड टारगेट जो रहता है हमारे यहाँ पर 260 प्लस का निकल आ रहा, निकल कर आ रहा है। रीजन बहन क्या है, क्योंकि यहाँ पर एक कंसोलिडेशन का ब्रेकआउट है, मूविंग एवरेज का क्रॉसओवर यहाँ पर बाई साइड को इंडिकेट कर रहा है एंड ये लॉन्ग टर्म व्यू है, छोटे मोटे टाइम फ्रेम के लिए नहीं है कि आज या कल में आ जाएगा। It will take its own time, six months का भी टाइम लग सकता है। ये डेली चार्ट है, वीकली में भी ब्रेकआउट है, मंथली में भी ब्रेकआउट आना बाकी है। तो फ्रेंड ये था complete update regarding Bandhan bank. I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.